हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 11th की sociology यानी कि समाजशास्त्र के बारे में। इसमें हम sociology की बुक वन और बुक टू यानी कि दोनों बुकों से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आपको कराने वाले हैं। और ये important question है, इसलिए आप एग्ज़ाम से पहले इन क्वेश्चन को याद करके जाना बिल्कुल अच्छे तरीके से, क्योंकि एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आने के चांस बहुत ज़्यादा हैं। और ये वन शॉट वीडियो है, इसमें मैंने कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी ले रखे हैं, प्लस एनसीईआरटी से important question आपको आ, कराने वाला हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो ज़रूर देख के जाना है आपको। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, क्लास 11 ESP ग्रुप के नाम से, आ, क्लास 11 ESP के नाम से अपना टेलीग्राम पे ग्रुप है। यहाँ पे मैं इसकी पीडीएफ डाल दूंगा, तो आप इसकी पीडीएफ को वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। और वीडियो को आप अच्छे तरीके से देख के जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि समाज की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो देखिए, समाज जो होता है ना, समाज एक सामाजिक संबंधों का जाल है। हम सभी लोग जो हैं समाज में ही रहते हैं, ठीक है। तो समाज क्या है, सामाजिक संबंधों का एक जाल है। समाज में समानता भी देखने को मिलती है और भिन्नता भी देखने को मिलती है, ठीक है। ये समाज की एक स्वाभाविक विशेषता है। समाज में आपको कुछ मामलों में समानता दिखेगी और कई जगह पे आपको भिन्नता यानी कि भेदभाव भी दिखता है और डिफरेंस भी दिखता है, ठीक है। समाज वर्गों में बटा हुआ भी आपको दिखेगा। समाज में पारस्परिक सहयोग और संघर्ष दोनों होते हैं, यानी कि आपको कई जगह पे सहयोग भी दिखता है तो कई जगह पे संघर्ष, लड़ाई झगड़े भी दिखते हैं। और आश्रित रहने का नियम, समाज एक तरह से आश्रित रहने का नियम है, आप इसे ऐसा मान लीजिए। और समाज जो है ये परिवर्तनशील है, ठीक है। हमेशा समाज एक जैसा नहीं रहता, समय के साथ इसमें परिवर्तन भी होते रहते हैं, ठीक है। नए नए रीति रिवाज, नई सोच और डेवलपमेंट, विकास, ये सब आपको समाज में देखने को मिलेगा, ठीक है। नए रूल्स भी आते हैं। तो ये समाज की कुछ विशेषताएं हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र जो है, जो sociology है, इसकी उत्पत्ति के बारे में आपको बताना है। देखिए, फ्रांस के विचारक थे जिनका नाम था ऑगस्ट काम्टे, ठीक है। ये नाम आपको याद रखना है, ऑगस्ट काम्टे। इनको समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है, ठीक है। समाजशास्त्र जो आज आप एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ रहे हो, पहले ये एक सब्जेक्ट के रूप में नहीं माना जाता था, ठीक है। पहले इसको समाज की एक मेन भौतिक इकाई के रूप में ही देख लेते थे, इसको एक अलग से एक सेपरेट सब्जेक्ट के रूप में नहीं देखा जाता था, ठीक है। समाजशास्त्र में जो आप चीज़ें पढ़ते हो, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आपको भूगोल में भी दिखती है, कुछ चीज़ें आपको इतिहास में भी दिखती है, ठीक है। लेकिन बाद में इन सभी को अलग करके एक समाजशास्त्र बनाया गया है। तो इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। देखिए, समाजशास्त्र जो है, इसकी उत्पत्ति जो है 19वीं शताब्दी में हुई है, ठीक है, याद रखना है। और क्या होता है कि समूह के क्रियाकलापों में भाग लेने के लिए आवश्यक है कि समस्याओं को सुलझाया जाए। इन्हीं प्रयत्नों के परिणाम स्वरूप समाजशास्त्र की उत्पत्ति हुई। देखिए, इसका उत्पत्ति क्यों हुई है समाजशास्त्र की, ये समझिए। समाज में लोग रहते हैं, ठीक है, लोगों के बीच में कई बार सहयोग भी दिखता है और कई जगह पे संघर्ष भी दिखता है, ठीक है। समाज में कुछ ऐसी समस्याएं भी होती है जिससे लोग परेशान भी होते हैं। तो ऐसे में ये जो समस्याएं होती हैं, इन समस्याओं को समझना, ठीक है, और इन समस्याओं को कैसे सुलझाया जाए इसका प्रयास करना, इसके इन सब प्रयासों को करने के लिए ही एक समाजशास्त्र नाम का एक सब्जेक्ट आपके लिए अलग बन गया था, इसकी उत्पत्ति हुई थी, ठीक है। 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में यानी शुरुआत में फ्रांस के विचारक थे जिनका नाम था ऑगस्ट काम्टे। इन्होंने समाजशास्त्र का नाम सामाजिक भौतिकी रखा और 1838 में इसको बदल के समाजशास्त्र रखा गया। तो देखिए यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन, कि ये जो आज हम समाजशास्त्र पढ़ते हैं ये इसका पहले इसका क्या नाम रखा गया था, यानी इसका पुराना नाम क्या है, तो आप इसको सामाजिक भौतिकी बोल सकते हो, ठीक है, इसका पुराना नाम था। बाद में 1838 में इसको बदल दिया गया था और इसकी जगह पे इसका नाम समाजशास्त्र रखा गया था। जो ऑगस्ट काम्टे हैं इनको समाजशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। समाजशास्त्र को एक विषय के रूप में विकसित करने में दुर्खिम हो गए, स्पेंसर हो गए, मैक्स वेबर हो गए, ये जो विद्वान हैं इनके विचारों का काफ़ी योगदान रहा है, ठीक है। पहले समाजशास्त्र एक सम, एक सेपरेट विषय के रूप में नहीं होता था, लेकिन बाद में कुछ विचारक आए जैसे दुर्खिम हो जाएंगे, स्पेंसर हो जाएंगे, मैक्स वेबर आ जाएंगे, इन्होंने, ठीक है, इनके योगदान की वजह से जो समाजशास्त्र एक अलग एक सेपरेट विषय बन पाया। और भारत में समाजशास्त्र के उद्भव के विकास का जो इतिहास है वो काफ़ी प्राचीन है, ठीक है। भारत में क्या है कि समाजशास्त्र विभाग जो है, ये जो अलग से समाजशास्त्र यानी Sociology डिपार्टमेंट जो है 1919 में बनाया गया था। कहाँ पे? मुंबई विश्वविद्यालय में, यानी 1919 में मुंबई विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र का एक अलग से विभाग बनाया गया था और इसका औपचारिक रूप से अध्ययन शुरू हुआ था, इसकी किताबें आई थी, इसका सिलेबस आया था, इसका करिकुलम आया था। जो औपचारिक रूप से शुरुआत हुई थी इसकी, तो ये मुंबई यूनिवर्सिटी में हुई थी, 1919 में हुई थी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में समाजशास्त्र के अध्ययन की आवश्यकता क्यों पड़ी, ठीक है, क्यों आवश्यकता है समाजशास्त्र की? तो देखिए भारत जो है एक बहुत बड़ा देश है, ठीक है, यहाँ पे बहुत बड़ी जनसंख्या रहती है और यहाँ पे बहुत सारी विविधताएं हैं। भारत विविधताओं से भरा देश है। विविधता मतलब यहाँ पे आपको अलग-अलग संस्कृति देखने को मिलेगी, यहाँ पे अलग-अलग भाषाओं को बोलने वाले लोग हैं, अलग-अलग जातियों में बटे लोग हैं, अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग हैं, इनके रीति रिवाज अलग है, इनका कल्चर अलग है, इनके रहन सहन, तौर तरीके, खान पान, ठीक है, सब कुछ काफ़ी आपको विविधता देखने को मिलती है। आप हर 20-30 किलोमीटर में जाओगे तो आपको कुछ ना कुछ डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो ऐसे में भारत विविधताओं से भरा देश है, इतनी ज़्यादा विविधता है तो ऐसे में क्षेत्रवाद जैसी समस्या भी भारत में है, भाषावाद जैसी समस्या भी हो जाती है, संप्रदायवाद, जातिवाद, ऐसी कई सारी समस्या हैं। और इन समस्याओं को पहले समझना, इन समस्याओं का अध्ययन करना, ये किसके अंतर्गत आता है? समाजशास्त्र यानी Sociology के अंतर्गत आता है, ठीक है। इन समस्याओं को पहले समझना और फिर उसके बाद इन समस्याओं को सुलझाना।
ये सब कैसे, ठीक है, जब ये लगा कि इन समस्याओं को पहले अध्ययन किया जाए, इनको सुलझाया जाए, तब ऐसा महसूस हुआ, ऐसी ज़रूरत महसूस हुई कि इसको एक अलग से एक विषय के रूप में इसको महत्व दिया जाए, तो इसको समाजशास्त्रीय अध्ययन कहा जाता है, ठीक है। यहीं से इसकी शुरुआत होती है, इसकी आवश्यकता महसूस हुई। भारत जो है यहाँ पे विभिन्न समस्याओं के समाधान के लिए समाजशास्त्र का अध्ययन अधिक लोकप्रिय होता जा रहा है, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण है ये कि भारत जो है यहाँ पे बहुत तरह की समस्याएं हैं, तो इसका समाधान करने के लिए कहीं ना कहीं समाजशास्त्र का अध्ययन जो है बहुत ही फेमस होता जा रहा है, लोग इसका अध्ययन करते हैं। फिर दूसरे समाजों के साथ तुलनात्मक अध्ययन के लिए भी इसकी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि भारत का समाज, भारत का जो समाज है, भारत की जो रीति रिवाज है वो अमेरिका के समाज और अमेरिका के रीति रिवाज से अलग होंगे, ठीक है। जापान का समाज और जापान के जो रीति रिवाज है उससे अलग होगा। तो ऐसे में विभिन्न समाजों के बीच में तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए भी समाजशास्त्र जो होता है वो ज़रूरी होता है, ठीक है। और इससे सामाजिक गतिशीलता के बारे में जानकारी मिलती है, क्योंकि वही देखते हैं इसमें समाज में क्या रीति रिवाज चल रहे हैं, समाज में कौन सी नई चीज़ें आ रही हैं, ठीक है, कब किस में क्या परिवर्तन हो रहा है, ये सब कुछ समाजशास्त्र में पढ़ना होता है। इसीलिए इससे समाज की जो गतिशीलता होती है उसके बारे में भी हमको जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है कि व्यक्ति और समाज के संबंध बताने आपको। तो देखिए, व्यक्ति यानी कि जो मनुष्य होता है वो एक सामाजिक प्राणी होता है, यानी मनुष्य जो है वो समाज में लोगों के बीच ही रहता है। कोई व्यक्ति अगर चाहे एकांत में जाके जंगल में अकेले रहना चाहे तो वो नहीं रह पाएगा, क्योंकि उसको बहुत तरह की ज़रूरतें होती हैं, ठीक है। और उसके अड़ोसी पड़ोसी और एक सिक्योरिटी कहीं ना कहीं महसूस होती है जहाँ पे खूब सारे लोग रहते हैं। तो ऐसे में मनुष्य सामाजिक प्राणी और समाज में रहता है, वो अकेले नहीं रहता कि दूर दुर्गम स्थानों पे अकेले रहता हो। और मनुष्य के जो क्रियाकलाप होते हैं, ठीक है, समाज से संबंधित होते हैं, समाज पर उसका अस्तित्व और उसका विकास भी निर्भर करता है। मानव शरीर को सामाजिक विशेषताओं या गुणों से व्यक्तित्व प्रदान करना समाज का ही काम होता है। जो मानव का शरीर होता है, ठीक है, उसकी जो सामाजिक विशेषता है या उसकी जो उसकी जो क्वालिटी है, उसकी जो पर्सनैलिटी है, वो भी कहीं ना कहीं समाज में आके ही निखरती है। तो ये महत्वपूर्ण है समाज। व्यक्ति जो है समाज पे बहुत ज़्यादा निर्भर होता है, याद रखिए, हर चीज़ के लिए वो समाज पे निर्भर होगा। व्यक्तियों के बिना सामाजिक संबंधों की व्यवस्था नहीं पनप सकती और ना ही सामाजिक संबंधों की व्यवस्था बिना समाज के अस्तित्व में आ सकती है। समाज होगा तभी व्यक्ति डेवलप हो पाएंगे, ठीक है। समाज ही नहीं होगा तो कहीं ना कहीं व्यक्ति अकेला पड़ जाएगा और और वो उसका समाजीकरण नहीं हो पाएगा। तो ये महत्वपूर्ण था, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है कि समाज में असमानताएं होती हैं, इस पर आपको चर्चा करनी है, ठीक है। बिल्कुल होती है। देखिए, एक समाज जो है वो दूसरे समाज से बिल्कुल भिन्न होता है। भारत का समाज जापान के समाज से बिल्कुल अलग होगा, ठीक है। नॉर्थ इंडिया का समाज साउथ इंडिया के समाज से भी अलग होगा। तो आप देखोगे कि विभिन्न समाजों में कुछ ना कुछ भिन्नता, कुछ ना कुछ असमानताएं देखने को मिलती है। और हम एक से अधिक समाज के सदस्य बनते जा रहे हैं। कैसे?
ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इसका मतलब समझना है, बहुत गहरा मतलब है। हम एक से अधिक समाज के सदस्य बनते जा रहे हैं। ऐसा कैसा हो सकता है भाई, हम तो एक ही समाज में रहते हैं। तो देखिए अब मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझ समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आपकी गली है, यहाँ पे कोई व्यक्ति रहता है वो बंगाल का है बंगाली, यहाँ पे कोई बिहार का है बिहारी, ठीक है, कोई यहाँ पे गुजरात का है गुजराती, कोई पंजाब का है पंजाबी। मान लो अलग अलग स्टेट के लोग यहाँ पे रहते हैं। तो ऐसे में क्या है, सभी की संस्कृति, सभी का रीति रिवाज, त्यौहार, पहनावा, रहन सहन अलग हो सकता है। तो ऐसे में क्या है कि इस बंगाली की चीज़ों को अगर कोई पंजाबी व्यक्ति देखता है, अगर वो उससे कुछ अपनाता है, कुछ ना कुछ तो सीखते हैं भाई, पड़ोसी से कुछ ना कुछ सीखते हैं। ऐसे ही पंजाबी का कुछ कल्चर जो है ये दूसरे अपनाते हैं, तो हम कहीं ना कहीं एक दूसरे का कल्चर अपनाते जा रहे हैं, ठीक है। तो इससे हम कह सकते हैं कि हम जब दूसरों की चीज़ों को अपनाते हैं, हमारी चीज़ों को भी कोई अपनाता होगा। तो इस तरीके से ये कह सकते हैं कि हम जो है वो एक से अधिक समाजों के सदस्य जो है बनते जा रहे हैं। तो इसी को अन्योन्य क्रिया के रूप में हम देखते हैं। हम अन्य समाजों के साथ अंत्यक्रिया करते हैं, ठीक है, समझ गए ना कि हम किसी की रीति रिवाज को समझेंगे, जो चीज़ें हमें अच्छी लगेगी तो हम उसको अपनाएंगे, ठीक है। तो हम अन्य समाजों के साथ अंत्यक्रिया करते हैं और उनकी संस्कृति को हम ग्रहण करते हैं, अपनाते हैं, और हमारी चीज़ों को भी दूसरे लोग अपनाते हैं। इस प्रकार आज हमारी संस्कृति जो है एक मिश्रित संस्कृति बनती जा रही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि मैंने बताया ना, बंगाली ने पंजाबी का कुछ अपना लिया, पंजाबी ने बंगाली का अपना लिया, बिहारी ने गुजराती का अपना लिया, गुजराती ने बिहारी का अपना लिया। तो इस तरीके से अलग अलग स्टेट में रहने वाले लोग जो हैं, इन्होंने कुछ कुछ चीज़ें जो अच्छी लगी उसको एडॉप्ट कर लिया, ठीक है। तो इस तरीके से जो संस्कृति है वो मिश्रित होती जा रही है। हमारा समाज जो एक बहुलवादी समाज है और इसमें कहीं ना कहीं परिवर्तित हो रहा है। अब देखिए, भारत के लोग यूरोप के देशों से बहुत प्रभावित हो रहे हैं, हमारे जो लोग हैं पश्चिमी देशों से प्रभावित हो रहे हैं, पश्चिमी देशों की संस्कृति को अपना रहे हैं, तो ये भी मिश्रित संस्कृति हुआ। यहाँ तो मैं आपको बिहार, बंगाल, पंजाब, गुजरात ऐसा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, इसको भी एक बार छोड़ दो, भूल जाओ। आप ये सोचो कि यूएसए की और ब्रिटेन की संस्कृति को कितना ज़्यादा यहाँ पे महत्व दिया जाता है। हम उनके जैसा बनना चाह रहे हैं, हमारा पहनावा उनके जैसा हो रहा है, हमारा खान पान उनके जैसा हो रहा है, तो हम उनकी संस्कृति को भी अपना रहे हैं। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। तो ये महत्वपूर्ण था आपके लिए, आपको याद रखना है, ठीक है। तो हम ऐसे कह सकते हैं कि हमारा जो समाज है ना, इसमें असमानता कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगी और हर समाज में असमानता होती है, केवल केवल भारत में नहीं, दुनिया भर में यही होता है, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, अमीर गरीब, ये भी एक असमानता है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है कि ये रिपीट हो गया और आगे देखते हैं, सामाजिक स्तरीकरण से क्या अभिप्राय है। तो देखिए, समाज में लोगों के बीच में भेद होता है, कुछ ना कुछ डिफरेंसेस होते हैं, इसी को हम कहीं ना कहीं समाज का स्तरीकरण कह सकते हैं। देखिए, समाज में कई सारे स्तर बन जाते हैं, जैसे ऊंच नीच के आधार पे, छोटे बड़े के आधार पे समाज में विभिन्न स्तर में बढ़ जाता है समाज, ठीक है। समाज में वर्ग बन जाते हैं, इसमें कुछ ऊंचा वर्ग हो जाता है, कुछ नीचा वर्ग हो जाता है, कुछ ऊंची जातियाँ हो जाती है, कुछ नीची जातियाँ हो जाती है, कुछ विशेष धर्म के लोग हो जाते हैं, तो इस तरीके से वो कहीं ना कहीं वर्ग बन जाते हैं, ठीक है। तो इसी को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। अब ये जो सामाजिक स्तरीकरण है ना, इसके बारे में क्वेश्चन आता है, तो सामाजिक स्तरीकरण की विशेषता आपको पता होनी चाहिए। तो देखिए, स्तरीकरण की प्रकृति जो है सामाजिक है, यानी हर समाज में होता है। ऐसा नहीं है कि केवल भारत में ही स्तरीकरण देखने को मिलेगा, आप दुनिया के किसी भी समाज में देख लो, आपको हर समाज में स्तरीकरण देखने को मिलता है, ठीक है। फिर स्तरीकरण जो है ये काफ़ी पुराना है, आज से नहीं, आप 300 साल पीछे चले जाओ, 500 साल पीछे चले जाओ, 1000 साल पीछे चले जाओ, तो भी आपको समाज में स्तरीकरण देखने को मिलेगा। आपको अमीर लोग दिखेंगे, गरीब लोग दिखेंगे, ठीक है। हर समाज में स्तरीकरण पाया जाता है और स्तरीकरण के विभिन्न स्वरूप हो सकते हैं, जैसे आयु के आधार पर, वर्ग, जाति, इसके आधार पर भी देख सकते हैं हम इसको। स्तरीकरण के कारण जीवन शैली में भी हमको कहीं ना कहीं विभिन्नता देखने को मिलती है, ठीक है, विभिन्नता आ जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पेपर में आता है आपका, जाति और वर्ग में आपको अंतर बताना है। देखिए जाति क्या है ये समझिए, जाति जो होती है जन्म पे आधारित होती है। अगर आपका जन्म एससी जाति में हो गया तो आप एससी ही रहोगे, ठीक है। अगर आपके, आपकी, आपका जन्म जो ओबीसी में हो गया तो आप ओबीसी ही रहोगे। मैं यहाँ पे जाति का नाम नहीं ले रहा हूँ किसी भी, मैं आपको सीधा एससी एसटी ऐसे करके बता रहा हूँ, ठीक है। आप जनरल में अगर जन्म होता है तो जनरल ही रहोगे। तो यानी जाति जो होती है वो जन्म पे आधारित होती है। फिर जाति जो है एक बंद समूह है, ठीक है, एक बंद व्यवस्था है। एक बार जाति में बंद गए तो फिर जीवन भर उसी जाति में रहना है। फिर क्या होता है, हर जाति के अपने कुछ कठोर नियम होते हैं, जैसे विवाह के हर जाति में अपना अलग सिस्टम होता है, खान पान का, रहन सहन के तरीके होते हैं, कुछ नियम होते हैं, ठीक है। जाति व्यवस्था जो है एक स्थिर संगठन है, फिक्स है ये, और ये प्रजातंत्र और राष्ट्रवाद के प्रतिकूल है, यानी प्रजातंत्र और राष्ट्रवाद के लिए सही नहीं है जाति प्रथा। तो ये हो गया जाति। अब वर्ग देखिए, वर्ग जो है ये जन्म पे आधारित नहीं है, ये सामाजिक स्थिति पे आधारित होता है, ठीक है। हर समाज में वर्ग बन जाते हैं, अमीर वर्ग, गरीब वर्ग, उच्च वर्ग, निम्न वर्ग, और वर्ग को बदला भी, जैसे जाति को बदला नहीं जा सकता, मैंने आपको बताया था ना, लेकिन वर्ग को बदला जा सकता है। एग्जाम्पल देता हूँ, देखिए मान लीजिए कोई गरीब के घर में बच्चा पैदा हुआ है, ठीक है, तो वो गरीब रहन सहन रहेगा उसका, लेकिन मान लीजिए वो बच्चा बड़ा होता है, बहुत मेहनत करता है, बहुत पढ़ाई करता है और वो बहुत अच्छी नौकरी ले लेता है, तो अब वो गरीब से अमीर बन जाएगा, ठीक है, उसके पास बहुत पैसे आने लगे क्योंकि वो बहुत अच्छा अच्छी नौकरी में आ गया, अच्छे पैसे कमाने लगा। तो पहले वो कौन से वर्ग में था? गरीब वर्ग में, निम्न वर्ग में। अब वो क्या हो गया, अब उसका लाइफ स्टेटस सुधर जाएगा, वो उच्च वर्ग में आ जाएगा। तो वर्ग जो है इसको बदला जा सकता है, लेकिन जाति को नहीं बदला जा सकता, ठीक है। वर्ग एक खुली व्यवस्था होती है, इसमें चेंजेस भी हो सकते हैं। वर्ग में ज़्यादा कठोरता नहीं होती, जाति के अपने नियम होते हैं, वर्ग में इतने कोई खास नियम नहीं होते। वर्ग जो है, वर्ग व्यवस्था जाति व्यवस्था के मुकाबले कम स्थिर है, क्योंकि वर्ग में परिवर्तन होता रहता है, लेकिन जातियों में परिवर्तन नहीं होता, ठीक है। और प्रजातंत्र और राष्ट्रवाद में बाधक नहीं है, जो वर्ग जो है ये बाधक नहीं है, क्योंकि हर समाज में वर्ग होते हैं। आप दुनिया के किसी समाज में चले जाओ आपको वर्ग दिखेंगे ही दिखेंगे, ठीक है। तो ये जाति और वर्ग में अंतर आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक नियंत्रण से क्या अभिप्राय है, सामाजिक नियंत्रण का महत्व और आवश्यकता आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए सामाजिक नियंत्रण के द्वारा समाज में एक व्यवस्था स्थापित की जाती है। समाज को अगर व्यवस्थित रखना है, समाज को काबू में रखना है, ठीक है, समाज को सुरक्षित रखना है, तो कहीं ना कहीं नियंत्रण जरूरी है। तो सामाजिक नियंत्रण का महत्व और आवश्यकता क्यों है, इसको समझिए। देखिए, सामाजिक व्यवस्था को स्थापित करने के लिए ये सामाजिक नियंत्रण बहुत ज़रूरी है। मानव के व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए सामाजिक नियंत्रण जरूरी है। संस्कृति को बचाए रखने के लिए, संस्कृत की संस्कृति जो होती है उसके मूल तत्वों की रक्षा करने के लिए भी नियंत्रण जरूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए, सामाजिक नियंत्रण के प्रकार बताने। तो देखिए मेनली दो प्रकार के हैं। एक तो है औपचारिक नियंत्रण, यानी आपको तरीके बता रहे हैं कैसे ये नियंत्रण किया जा सकता है, और दूसरा है अनौपचारिक। औपचारिक कैसे होता है, देखिए इसको, इसका नियंत्रण एक तरह से कानून के द्वारा होता है, यानी सरकार ने क्या करा, कानून बना दिया, अब उस कानून के अंतर्गत समाज को नियंत्रित किया जाएगा, ठीक है, इसको औपचारिक नियंत्रण कहा जाएगा। इसमें कानून के तहत काम होता है, इसमें राज्य यानी सरकार काम करेगी, इसमें पुलिस काम करेगी, इसमें अदालत काम करेगी, ठीक है, इस तरीके से ये पूरा लीगल हो जाता है। और इसमें मान लो कोई व्यक्ति अपराध करता है, कोई भी अपराध, क्रिमिनल एक्टिविटी कर रहा है, तो उसकी अपराध की गंभीरता के अनुसार उसको दंड जो है दिया जाएगा। अगर उसको छोटा अपराध किया है तो उसको जुर्माना लेके छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर कठोर कोई क्रिमिनल एक्टिविटी कर दी है तो उसके लिए उसको मृत्युदंड भी दिया जा सकता है। जैसी अपराध की गंभीरता है वैसा ही उसको सज़ा मिलती है, ठीक है। ये तो हो गया औपचारिक। अब दूसरा होता है अनौपचारिक। इसमें क्या होता है, ये व्यक्तिगत होता है, ये अशासकीय होता है, यानी इसमें शासन का कुछ लेना देना नहीं होता, ये असंहिताबद्ध होता है। असंहिताबद्ध यानी इसमें कोई लिखित कानून वानून के अनुसार नहीं होता ये सब। ये इसके एग्जाम्पल है धर्म। देखो हर धर्म के अपने नियम होते हैं, तो अब हर धर्म अपने नियम के अनुसार अपने लोगों को कंट्रोल में करने की कोशिश करता है, ठीक है। प्रथाएं जो होती है, जैसे हमारी समाज में कुछ प्रथाएं हैं कि जैसे मान लो गुरुवार को बाल नहीं कटवाना चाहिए या गुरुवार को नाखून नहीं काटना चाहिए, ये कुछ ऐसी प्रथा चली आ रही है, तो इससे भी कहीं ना कहीं नियंत्रण किया जाता है समाज को। तो ऐसी मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल हो सकते हैं, ठीक है। फिर क्या है, परंपरा के अनुसार रूढ़िवादी जो बातें हैं उसके अनुसार किया जा सकता है। या फिर मान लीजिए गांव में क्या होता है, पंचायत के द्वारा गांव ग्रामीण समुदाय में जातीय नियम होते हैं, उसका उल्लंघन करने पे हुक्का पानी बंद कर दिया जाता है, तो ये भी एक तरीका है, या अनौपचारिक में आता है, ठीक है, ये लीगल नहीं होता। इसके बाद देखिए सामाजिक संस्था से आप क्या समझते हैं। तो देखिए संस्था क्या है, संस्था ऐसी होती है जिसको सभी लीगल माने, ठीक है, जिसकी जिस जिसके नियम को माना जाए। तो सामाजिक संस्थाओं को सामाजिक जो स्टैंडर्ड होते हैं, जो आस्था होती है, जो लोगों के मूल्य होते हैं, विचार होते हैं, समाज की जो ज़रूरत होती है, उसके आधार पे इसको बनाया जाता है, ठीक है। और ये जो सामाजिक संस्थाएं होती है ना, इसको भी दो कैटेगरी में देख सकते हैं, एक तो अनौपचारिक, एक औपचारिक। औपचारिक में क्या होता है, वही कानून जो अभी बताया था, शिक्षा हो जाएगा, ये सब क्या है, औपचारिक। अनौपचारिक में होता है परिवार, विवाह, नातेदारी। संस्था आप किसे कहते हैं, देखिए संस्था जो स्थापित या कम से कम कानून या प्रथा द्वारा स्वीकृत नियमों के अनुसार काम करती है, यानी संस्था जो एक लीगल तरीके से काम करे, जो स्वीकृत नियम है उस नियमों के अनुसार काम, काम करे तो उसे संस्था कहते हैं। तो हमारा समाज भी एक संस्था ही है, आप ऐसा मान सकते हैं इसे। और संस्थाएं जो होती है वो व्यक्तियों पर प्रतिबंध लगाती है। अगर मान लो कोई गलत काम कर रहा है तो उस पर प्रतिबंध लगाएगी। साथ ही ये व्यक्तियों को अवसर भी प्रदान करती है, अच्छे काम करती है तो उसको प्रोत्साहित भी करती है और कोई गलत काम करता है तो उसको प्रतिबंधित भी करती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विवाह के विभिन्न स्वरूप को बताना है आपको। विवाह देखिए कई तरह के होते हैं, जैसे एक विवाह, इसमें क्या होता है, एक व्यक्ति को एक समय में एक ही जीवन साथी रखने की अनुमति होती है, ठीक है। मान लीजिए किसी की वाइफ मर जाती है तो ऐसे में वो व्यक्ति दूसरी शादी कर सकता है, या किसी का पति मर जाता है तो वो महिला दूसरी शादी कर सकती है, यानी एक टाइम पे एक ही रखना है, ठीक है। तो ये एक तरह से एक विवाह हो जाएगा। बहुविवाह क्या होता है, इसमें एक व्यक्ति एक ही समय में एक से अधिक साथी रख सकता है, ठीक है। और बहुपत्नी विवाह में क्या होता है, एक पति की अनेक पत्नियां हो सकती हैं। और बहुपति विवाह में क्या होता है, एक पत्नी के बहुत सारे पति हो सकते हैं। अंतर्विवाह में क्या होता है कि देखिए जो इसमें क्या होता है, अपनी जाति के अंतर, ठीक है, जाति वगैरह को ध्यान में रख के शादी की जाती है, अपनी ही जाति में शादी करते हैं। बहिर्विवाह में क्या होता है, इसमें व्यक्ति जो होते हैं अपने समूह से बाहर जाके विवाह करते हैं। इसमें गोत्र का ध्यान रखा जाता है, जाति नस्ल वगैरह इसका ध्यान रखा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संस्कृति से क्या अभिप्राय है। संस्कृति से क्या अभिप्राय है, तो देखिए सोचने, अनुभव करने और विश्वास करने का एक तरीका है, इसको हम संस्कृति कहते हैं। संस्कृति क्या है, लोगों का जीवन जीने का एक संपूर्ण तरीका है। इसमें व्यवहार का सारांश है, लोगों का बिहेवियर जो होता है उसका एक सारांश मान लीजिए आप उसे, सीखा हुआ व्यवहार मान लीजिए, सीखी हुई चीज़ों का एक भंडार है संस्कृति। तो संस्कृति को परिभाषित करना आसान नहीं है, संस्कृति के बहुत गहरे मतलब बनते हैं, ठीक है। तो इसमें एक विद्वान है टायरल, इन्होंने क्या कहा है संस्कृति को इनकी भाषा में समझते हैं। ये कहते हैं कि संस्कृति वह जटिल पूर्णता है जिसके अंतर्गत ज्ञान, विश्वास, कला, नीति, कानून, प्रथा, अन्य क्षमताएं, आदतें सम्मिलित होती है, ठीक है। मनुष्य समाज के सदस्यों के रूप में इसको ग्रहण करता है। अब देखिए जिस समाज में हम रहते हैं उस उस समाज के कुछ कानून होंगे, उस समाज के कुछ नियम होंगे, उस समाज की कुछ प्रथा होगी, और हम इन चीज़ों को फॉलो करते हैं तो हम उस संस्कृति को अपना रहे हैं, ठीक है। तो ये संस्कृति है। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति में क्या डिफरेंस होता है। तो देखिए भौतिक संस्कृति जो होती है मूर्त होती है। मूर्त मतलब जो हमें दिखे, जिसको हम छू सकते हैं, ठीक है, जैसे किताब हो गया, पेन, कुर्सी, ये सब क्या है, हम इसे छू सकते हैं, तो ये भौतिक संस्कृति हो जाती है। भौतिक संस्कृति को हम गुणात्मक रूप से माप सकते हैं, इसको हम माप सकते हैं, कितनी इसकी क्वांटिटी देख सकते हैं। और भौतिक संस्कृति जो है इसमें परिवर्तन तेजी से आते हैं, क्योंकि संसार आपको पता है धीरे धीरे इसमें परिवर्तन होता है संसार में, तो संसार में परिवर्तन होगा तो भौतिक संस्कृति में भी परिवर्तन होगा, नई नई चीज़ें आएंगी, नई नई चीज़ों का आविष्कार होगा।
<clears throat> तो इसका लाभ कोई भी व्यक्ति, समाज कोई भी उठा सकता है, ठीक है। तो ये भौतिक संस्कृति के तहत आता है। भौतिक संस्कृति के तत्व जो हैं वो आकर्षक होते हैं और इसीलिए इसको हम आसानी से स्वीकार कर लेते हैं। तो भौतिक संस्कृति में क्या चीज़ें आती हैं? मूर्त, जो हमको दिखती हो, जैसे किताब, पेन, पेंसिल, कुर्सी, कुछ भी हो सकता है। भौतिक संस्कृति को हम गुणात्मक रूप से माप सकते हैं, ठीक है। समाज में परिवर्तन होता है तो इसमें भी परिवर्तन होता है, नई नई चीज़ों का आविष्कार होता है तो हम उसको अपनाते हैं, तो ये सब भौतिक में आएगा। अब बात करते हैं अभौतिक। अभौतिक संस्कृति अमूर्त होती है, यानी जिसको हम देख नहीं सकते, ठीक है, इसको हम छू नहीं सकते, इसको हम केवल महसूस कर सकते हैं, जैसे कि किसी के विचार, किसी के आदर्श, किसी के मूल्य, ठीक है। अभौतिक संस्कृति को हम गुणात्मक रूप से आसानी से नहीं माप सकते। कभी भी हम किसी के विचारों को कैसे मापेंगे? विचारों को मापने का कोई पैरामीटर थोड़ी होता है। अभौतिक संस्कृति में परिवर्तन धीरे धीरे आता है, क्योंकि लोगों के विचार जो हैं वो एकदम से नहीं बदलते, कई पीढ़ियां लग जाती है विचार बदलने में। अभौतिक संस्कृति के तत्वों का लाभ सिर्फ उसी समाज के सदस्य उठा सकते हैं, ठीक है। अभौतिक संस्कृति के तत्व जो हैं वो आकर्षक नहीं होते, इसीलिए इसमें जल्दी परिवर्तन नहीं होता, इसको लोग स्वीकार नहीं करते, ठीक है। इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन है कि समाजीकरण से क्या अभिप्राय है, समाजीकरण के प्रमुख अभिकरण बताइए। देखिए समाजीकरण क्या है? समाजीकरण एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा समाज का सदस्य बनना हम सीखते हैं, ये जीवन भर चलती है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। देखिए आपने एक छोटा बच्चा देखा होगा, मान लीजिए एक दो साल का कोई बच्चा है, दो साल का, अगर वो कोई चीज़ खा रहा है, ठीक है, आप उसे बोलो कि भाई मुझे अपनी चीज़ दे दे खाने के लिए, तो वो आपको नहीं देगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर समाजीकरण नहीं होता। आप बेशक से वो आपका भाई हो, छोटा भाई हो, आपका बच्चा हो, जो भी हो, वो कभी भी आपको चीज़ें नहीं देगा। क्यों? क्योंकि वो छोटा बच्चा है, उसके अंदर समाजीकरण की भावना नहीं होती। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होगा, वो परिवार से सीखेगा, माता पिता से सीखेगा, स्कूल में जाएगा, दोस्तों से सीखेगा, तो उसके अंदर शेयर करने की भावना आएगी। फिर उससे आप चीज़ मांगोगे तो वो दे देगा आपको। क्यों? क्योंकि वो समाजीकरण हो गया है, वो समाज का सदस्य बन गया है, समाज के नियम को सीखने लगा है। और समाजीकरण जो होता है वो हम जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है, ये नहीं कि हम दो चार साल में सीख जाते हैं, हम लाइफ टाइम कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। तो इसको हम दो कैटेगरी में बांट के पढ़ेंगे, एक प्रारंभिक और द्वितीयक समाजीकरण। प्रारंभिक समाजीकरण कहाँ पे होता है? तो देखिए ये तो बच्चे के बचपन से ही शुरू हो जाता है, बच्चा जन्म लेता है तभी से उसका समाजीकरण की प्रक्रिया कहीं ना कहीं स्टार्ट हो जाती है, थोड़ा समय लगता है पर हो जाता है स्टार्ट, ठीक है। और बच्चा अपने बचपन में ही इस इन चीज़ों को सीखने लग जाता है। द्वितीय समाजीकरण क्या होता है? इसमें बचपन की जब अंतिम अवस्था से शुरू होकर जीवन की जो मैच्योरिटी आने तक चलता रहता है। ये समाजीकरण के प्रमुख अभिकरण क्या है? देखिए कहाँ कहाँ पे हम समाजीकरण सीखते हैं? विद्यालय में। विद्यालय में जाते हैं जब बहुत सारे बच्चे होते हैं, वो हमारे दोस्त बनते हैं, ठीक है, हम उनके साथ अपनी चीज़ों को, जैसे हम अपने लंच को शेयर करके खाते हैं, वो हमारे दोस्त बनते हैं, कई तरह की चीज़ें होती हैं, तो हम समाजीकरण विद्यालय में सीखते हैं। परिवार में हम सीखते हैं माता पिता से, भाई बहनों से, जन माध्यम के द्वारा सीखते हैं हम, ठीक है, और मित्रों के साथ अपने दोस्तों से भी सीखते हैं, तो इंपॉर्टेंट था।
प्रश्न है हमारा कि सामाजिक परिवर्तन से क्या अभिप्राय है। तो देखिए इसका मतलब क्या है, पहले हम किताबी लैंग्वेज जो हमारी बुक की लैंग्वेज होती है उसमें समझते हैं। सामाजिक परिवर्तन ऐसे परिवर्तन हैं जो कुछ समय बाद समाज की विभिन्न इकाइयों में भिन्न भिन्नता लाते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि सामाजिक परिवर्तन जो होते हैं वो ऐसे परिवर्तन होते हैं जो कि कुछ समय के बाद समाज की जो भी इकाइयाँ हैं उसमें परिवर्तन कर देते हैं, यानी कि उसको अलग कर देते हैं, भिन्नता ला देते हैं उसमें। और इस प्रकार समाज द्वारा मानव संस्थाओं, प्रतिमानों, संबंधों, प्रक्रियाओं, व्यवस्थाओं आदि का स्वरूप पहले जैसा नहीं रह जाता। जब कोई चीज़ बदल जाती है, किसी चीज़ में परिवर्तन आ जाता है, तो उसका स्वरूप जो होता है वो पहले जैसे नहीं रहता है, ये हम सभी जानते हैं, ठीक है। और परिवर्तन यानी कि जो समाज में जो परिवर्तन है ये हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है। आसान से शब्दों में मैं आपको बताऊं, एग्जाम्पल आपको दे के समझाता हूँ। देखिए मान लीजिए आप किसी स्थान पे रहते हैं और आप उस स्थान से कहीं चले जाएं, ठीक है, दस साल के बाद आप वापस से उसी स्थान पे आएंगे तो आपको दिखेगा कि वहाँ पे बहुत कुछ बदल गया। हो सकता है वहाँ पे पहले बहुत सारे मकान हों, अब उससे भी ज़्यादा मकान हो गए हों, बिल्कुल मतलब उस, इस एरिए का बिल्कुल रूप जो है एकदम बदल जाएगा। क्योंकि ये जो परिवर्तन होता है वो हर लेवल पे, हर स्तर पे, हर जगह होता है और हमेशा होता रहता है। ये तो केवल एक एक एग्जाम्पल है। इसके अलावा जो हमारी संस्थाएं होती है उसमें बदलाव देखने को मिलता है, जो हमारे मूल्य, विचार, संबंध, ठीक है, जो हमारी व्यवस्था होती है उसमें भी समय के साथ परिवर्तन देखने को मिलता है। तो जो पुरानी प्राचीन व्यवस्था रहती है उसके जैसा कुछ भी नहीं रह जाता, बल्कि सब कुछ आधुनिक और मॉडर्न होता जाता है। तो इसलिए प्रक्रिया जो है ये सामाजिकरण की, ये एक तरह से देखा जाए तो ये हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है, जो हमेशा चलती रहती है। अब यहीं पे एक विद्वान है गिडेंस। गिडेंस क्या कहते हैं, इनके बारे में समझते हैं। गिडेंस कहते हैं कि सामाजिक परिवर्तन से आशय उस परिवर्तन से है, यानी सामाजिक परिवर्तन उस परिवर्तन की ओर इशारा करता है जो किसी वस्तु या परिस्थिति का मूल आधार संरचना को समय अवधि में बदल दे। कहने का मतलब है किसी पर्टिकुलर निश्चित समय अवधि के दौरान, ठीक है, किसी भी वस्तु या किसी परिस्थिति, जो भी कोई सिचुएशन है उसमें अगर परिवर्तन हो जाए किसी पर्टिकुलर समय अवधि के दौरान, तो इसको सामाजिक परिवर्तन कहा जाता है, ठीक है। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन का वर्गीकरण उसकी उत्पत्ति के आधार पर कीजिए। देखिए यहाँ पे सीधा सीधा आपसे पूछा हुआ है उत्पत्ति के आधार पे हमें वर्गीकरण करना है। अगर हम सामाजिक परिवर्तन का वर्गीकरण करें वो भी उत्पत्ति के आधार पे, तो इसके दो मुख्य पहलू होते हैं। सबसे पहला है आंतरिक परिवर्तन, सेकंड नंबर पे आता है बाहरी परिवर्तन। अब आंतरिक परिवर्तन क्या होता है इसको समझते हैं। आंतरिक परिवर्तन में क्या होता है, इसका जनन स्रोत देश के अंदर होता है, यानी कि जो भी परिवर्तन हो रहा है, जैसे कि संस्कृतिकरण, इसका अच्छा उदाहरण है, ठीक है। संस्कृतिकरण जो है वो देश के अंदर से ही हुआ है, देश के अंदर के रीति रिवाज, मूल्य, मान्यताएं इसके आधार पे हुआ है, जबकि ये आंतरिक हो गया। इसी में दूसरा पहलू जो होता है वो होता है बाहरी, यानी कि जब हमारे समाज में परिवर्तन जो होता है वो किसी दूसरे देश के कारण होता है तो उसको हम बाहरी स्रोत के रूप में देखते हैं। इसमें हम कह सकते हैं पश्चिमीकरण।
एग्जाम्पल देके आपको समझाता हूँ। देखिए आप आज से सौ साल पीछे चले जाइए, सौ साल पीछे देखोगे तो हमारे जो लोग थे, जो हमारे पूर्वज थे, वो सभी कहाँ पे रहते थे? गाँव में रहते थे, ठीक है। क्या काम करते थे? खेती या फिर अन्य कामों से जुड़े हुए थे, ठीक है। उनका जो पहनावा होता था वो कैसा होता था? धोती पहनी जाती थी, कुर्ता पहना जाता था, ठीक है, और सिंपल से कपड़े होते थे बिल्कुल। और लोग ज़मीन से जुड़े हुए थे, ज़मीनी स्तर को जानते थे, ठीक है, और मेहनत बहुत करते थे। बहुत सारे मतलब एग्जाम्पल हो जाएंगे, कई तरह की चीज़ें, ये मैं आपको सौ साल पीछे ले जाके बता रहा हूँ। लोग इतने मॉडर्न नहीं थे, इतनी सुविधाएं नहीं थी, कम सुविधाओं में भी अच्छा जीवन जीते थे। लेकिन बाद में हम नगरीय सभ्यता वाला सिस्टम आया, ठीक है। हम कहीं ना कहीं पश्चिमी जो देश हैं, यूरोप जैसे देश, इनसे प्रभावित हुए और हमने गांव के जो ये प्राथमिक क्रियाकलाप थे इसको छोड़कर हम द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलाप की तरफ गए। और फिर हमारा जो पहनावा है वो बदल गया। अब धोती कुर्ता कोई नहीं पहनता, अब क्या है, जीन्स पहनने लगे, टी शर्ट पहनने लगे, शर्ट पहनने लगे, कोट पैंट, इस तरीके से। महिलाओं में भी जीन्स टॉप वगैरह इस तरीके से परिवर्तन आया। तो हमारा पहनावा बदल गया, हमारे विचार बदल गए, हमारा रहन सहन बदल गया, हमारा खान पान बदल गया, ठीक है। और हमारे तीज त्यौहार जो होते हैं उसमें परिवर्तन होने लगा। तो कई परिवर्तन जो हुए हैं, इसका स्रोत क्या है? बाहरी देश, यानी पश्चिमी देशों से हमने ये सीखा और अपनाया और हमारी संस्कृति में परिवर्तन आया। इसलिए इसमें कोई बाहर का देश था, इसलिए इसका स्रोत हम बाहरी देश मानते हैं, इसको हम बाहरी परिवर्तन कहेंगे। अगर ये परिवर्तन हमारे देश के अंदर से ही आए होते, मान लो हमारे ही समाज में, जैसे कि साउथ, साउथ से कोई परंपरा नॉर्थ की तरफ जा रही है, साउथ के जो परंपरा है उसको नॉर्थ के लोग अपना रहे हैं, या फिर अपने ही देश में जो संस्कृति पनप रही है, बढ़ रही है, ऐसी चीज़ है जो बाहर से नहीं आई है, देश के अंदर से ही फैल रही है, तो इसको हम देश के अंदर का मानेंगे, यानी कि देश के अंदर का, इसे आंतरिक कह सकते हो आप, ठीक है। क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ग्रामीण और नगरीय समुदाय जो होता है उसमें क्या अंतर होता है। तो देखिए ग्रामीण क्षेत्र और नगरीय क्षेत्र में क्लियर अंतर है, आप आसानी से समझ जाएंगे। देखिए बिल्कुल सिंपल, गांव जो होते हैं नॉर्मली क्या होते हैं, आकार में छोटे होते हैं। नगर की बात करें तो वो आकार में बड़े होते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट क्या है कि संबंध व्यक्तिगत होते हैं, गांव के लोग एक दूसरे से जुड़े होते हैं, व्यक्तिगत संबंध होते हैं, एक ही परिवार के लोग होते हैं। एक गांव में रहने वाले, एक गांव में बेशक से सौ लोग रहते हों, लेकिन सभी एक दूसरे को जानते हैं, ठीक है, क्योंकि वो उसी गाँव में कई पीढ़ियों से रहते चले आ रहे हैं तो सबको जानते हैं। शहरों में आप देखो तो व्यक्तिगत संबंध नहीं होता, यहाँ तक कि आप जिस गली में रहते हो आपके पीछे वाली गली में कौन व्यक्ति रहता है, हो सकता है आप उसके बारे में ना जानते हो। दो चार अगल बगल के अड़ोसी पड़ोसी को आप जान सकते हो, लेकिन दस कदम दूर पे आप उसे अच्छे से नहीं जानते, ठीक है। और अगर दो तीन गली चार गली पीछे आगे चले जाओ तो आप उसको बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। तो नगरों में क्या होता है, व्यक्तिगत संबंध नहीं होते हैं। और थर्ड नंबर पे आता है कि सामाजिक संस्थाएं जैसे कि जाति, धर्म, प्रथाएं गांव वगैरह में ज़्यादा प्रभावशाली होती हैं। शहरों में ये चीज़ें इतनी प्रभावशाली नहीं होती है, क्योंकि शहरों में जो लोग होते हैं वो थोड़े मॉडर्न हो जाते हैं सोच में, धर्म, जाति, प्रथा वगैरह ये चीज़ें इतनी ज़्यादा इनके लिए मैटर नहीं करती है।
नेक्स्ट है सामाजिक परिवर्तन जो होता है वो धीमा होता है गाँव में अगर बात करें, लेकिन शहरों में देखें तो ये काफ़ी तीव्र होता है। जनसंख्या का घनत्व गाँव में कम होता है, लेकिन शहरों में जनसंख्या का घनत्व काफ़ी ज़्यादा होता है। गाँव के लोग जो होते हैं मुख्य जो इनका काम होता है वो कृषि होता है, यानी ये प्राथमिक क्रियाकलाप से जुड़े होते हैं। लेकिन शहरों में क्या होता है कि शहरों में कुछ जगह पे कृषि हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो दूसरी एक क्रियाकलाप, ठीक है, तो इनका जो मेन काम होता है वो द्वितीयक या तृतीयक या चतुर्थ क्रियाकलाप में जुड़े होते हैं लोग। अगला क्वेश्चन है गाँव, कस्बा और नगर ये कैसे एक दूसरे से अलग हैं? तो देखिए गाँव, कस्बा, जो नगर होते हैं ये सभी एक दूसरे से अलग हैं। गाँव की बात करें तो एक ऐसा भौगोलिक क्षेत्र होता है जहाँ पे जो लोग रहते हैं उनकी जो ज़िंदगी होती है वो कृषि पे आधारित होती है, खेती वगैरह प्राथमिक क्रियाकलाप करते हैं लोग, खेती हो गया, पशुपालन हो गया, ठीक है। जनसंख्या यहाँ पे कम होती है, लोग यहाँ पे सिंपल होते हैं और सिंपल इनका जीवन होता है, ठीक है, और ये गाँव, इसे हम गाँव कहते हैं। यहीं पर अगर हम बात करें कस्बे की, तो कस्बा जो है, देखो एक होता है गाँव, एक होता है नगर, और इन दोनों के बीच में आ जाता है कस्बा। कस्बा क्या है, ना तो वो पूरी तरीके से गांव है, ना ही वो पूरी तरीके से नगर है, लेकिन वो गांव से ऊपर आता है, ठीक है, रहन सहन, लेकिन नगर से कम में आता है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो कस्बा जो होता है इसको नगर का छोटा रूप आप कह सकते हो कि ये छोटा रूप है, ना वो पूरी तरीके से गाँव है, ना ही वो पूरी तरीके से नगर है, ठीक है। ये ग्रामीण क्षेत्र से तो बड़ा होता है लेकिन नगर से ये छोटा होता है। जो बेसिक सुख सुविधाएं होती है वो आपको कस्बों में मिल जाएंगी, जो कि गाँव में आपको नहीं मिलती है, ठीक है। नगर की बात करें तो नगर जो होता है एक बहुत बड़ा भौगोलिक क्षेत्र होता है। यहाँ पे जो लोग हैं वो खेती के स्थान पर दूसरे कार्य करते हैं, जैसे द्वितीय क्रियाकलाप हो जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग हो जाएगी, विनिर्माण हो जाएगा, ठीक है, कारखानों में लोग काम करते हैं। और यहाँ पे जनसंख्या जो होती है वो ज़्यादा जटिल होती है, मतलब इनके बीच में संबंध जो होते हैं जटिल होते हैं, व्यक्तिगत संबंध जो होते हैं नगरों में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। क्लियर है? तो ये अंतर होता है गाँव, कस्बा और नगर के बीच में। नेक्स्ट है कि ग्रामीण क्षेत्र तथा उसमें हुए सामाजिक परिवर्तन पर चर्चा कीजिए। तो देखिए गांव में क्या-क्या परिवर्तन हो रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्र में क्या परिवर्तन हो रहे हैं, इसको समझते हैं। देखिए संचार के नए साधनों के परिवर्तन से, अब आज के समय में क्या है, संचार के नए नए साधन आ गए हैं, मोबाइल आ गया है, ठीक है, इंटरनेट हो गया है। तो इन सब कारणों से गांव और शहरों के बीच में जो पिछड़ापन था, जो सांस्कृतिक पिछड़ापन था, वो ना के बराबर है। आज के समय में गांव में भी सारी सुविधाएं लगभग लगभग पहुंच गई, सभी लोग इंटरनेट से जुड़े हुए हैं, जो सुविधाएं शहर के लोग लेते हैं वो लगभग लगभग गाँव में भी मिल जाती है, ठीक है। फिर क्या है नेक्स्ट, भूस्वामित्व में परिवर्तन। प्रभावी और प्रबल जातियों का उदय हुआ है, इससे भूस्वामित्व जो था उसमें परिवर्तन देखने को मिलता है। फिर क्या है, प्रबल जाति। प्रबल जाति जो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक रूप से समाज में शक्तिशाली जातियां होती है। अब ये ना अलग अलग राज्यों में अलग अलग स्थान पे अलग अलग जाति हो सकती है। हो सकता है कहीं पे जो यादव जाति है उसका वर्चस्व हो, वो प्रबल हो, तो हो सकती है कहीं पे आ, कोई दूसरी जाति है वो ज़्यादा प्रबल हो, हो सकता है कोई जाति कहीं पे ज़्यादा प्रबल ना हो। तो ये अलग अलग स्टेट पे, अलग अलग जगह पे, अलग अलग स्थिति के आधार पे हो सकता है। नेक्स्ट है कि कृषि की तकनीकी प्रणाली में परिवर्तन। पहले क्या होता था, गांव के लोग होते थे, कृषि करते थे, उनके पास हल होता था एक लकड़ी वाला।
उनके पास बैल होते थे, ठीक है, सिंचाई के लिए आम साधन होते थे जैसे नहर वगैरह हो गई, ये सब चीज़ें होती थी। लेकिन अब क्या है, शहरों में शहरों में जिस तरीके से परिवर्तन आए वैसे ही गाँव में भी आए। गाँव में क्या अब नई नई मशीनरी का प्रयोग करते हैं। जमींदार और मजदूरों के बीच में खाई जो है वो बढ़ गई है। कृषि की कीमतों में उतार चढ़ाव, सूखा तथा बाढ़ ने क्या करा है, किसानों को आत्महत्या करने पे मजबूर कर दिया। ये भी एक परिवर्तन है ग्रामीण समाज में। निर्धन ग्रामीणों के विकास के लिए सरकार ने 2005 में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कार्यक्रम जो था इसको शुरू किया है। तो ये कुछ ग्रामीण क्षेत्र में जो सामाजिक परिवर्तन हुए हैं उसके बारे में बताया। अगला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र जो है इसमें कार्ल मार्क्स जो है उनका योगदान आपको बताना है। देखिए कार्ल मार्क्स जो है एक विचारक है और इन्होंने समाजशास्त्र और अर्थव्यवस्था इस पे अपने विचार दिए हैं। ये क्रांतिकारी सोच के व्यक्ति थे और ये पूंजीवादी विरोधी थे, ठीक है। इन्होंने वर्ग सिद्धांत दिया, इनको वर्ग सिद्धांत का प्रतिपादक भी कहा जाता है। मार्क्स जो है इनका कहना ये था कि समाज जो है वो विभिन्न चरणों में उन्नति करता है, यानी कि समाज एकदम से उन्नति नहीं करेगा, उसके अलग अलग स्टेप होते हैं जिसको हम चरण कह रहे हैं, ठीक है। ये चरण कैसे हैं, पहले मानव जो होता है वो आदिम सामंतवाद वाली अवस्था में होता है, फिर वो दासता वाली अवस्था में होता है, फिर सामंतवादी व्यवस्था में आता है, फिर पूंजीवाद और बाद में समाजवाद। तो उनका मानना ये है, ये कहते हैं कि पूंजीवाद जो है जब पूंजीवाद होता है बाद में पूंजीवाद के बाद समाजवाद आ जाता है, ठीक है। कार्ल मार्क्स जो थे इन्होंने पूंजीवाद का खुलकर विरोध किया था और वर्ग संघर्ष के बारे में इन्होंने बताया था। इन्होंने अत्याचार और शोषण खत्म करने की वकालत करी थी। अब ये वर्ग संघर्ष क्या है ये समझ लीजिए, क्योंकि वर्ग संघर्ष के बारे में कई बार पूछ लेते हैं। तो मार्क्स जो है वो कहते हैं कि समाज में दो वर्ग होते हैं, एक होता है अमीर वर्ग जिसमें पूंजीपति, उद्योगपति ये सब आ जाते हैं, दूसरा होता है गरीब वर्ग, इसमें हमारे किसान, मजदूर वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। ये कहते हैं कि अमीरों की संख्या जो होती है वो कम होती है, अमीर लोग इनके पास पैसा तो बहुत ज़्यादा होता है लेकिन उनकी संख्या कम होती है। गरीबों की संख्या क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है। गरीबों के पास पैसा तो कम होता है लेकिन ये जनसंख्या में देखे जाएँ तो ये बहुत बड़े होते हैं, बहुत बड़ी जनसंख्या होती है। तो इन्होंने कहा है कि इन दोनों के बीच में संघर्ष चलता है और ऐसे में क्या होता है, एक समय ऐसा आता है जब ये गरीब लोग इन अमीरों की सारी चीज़ों को छीनते हैं और ये जो इन दोनों के बीच में फासला होता है अमीरी गरीबी का, इसको मिटा देते हैं और उस समय जो समाज है उसमें समाजवादी विचारधारा आ जाती है। इस प्रकार से इन्होंने वर्ग संघर्ष के बारे में बताया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है समाजशास्त्र में जो दुर्खाइम है इनके क्या योगदान है इसके बारे में बताना है। तो दुर्खाइम की जो दृष्टि है उनके नज़रिए से अगर हम देखें समाजशास्त्र, तो इनका कहना है कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु जो है वो सामाजिक तथ्यों का अध्ययन दूसरे विज्ञानों से तुलनात्मक रूप में भिन्न है। ये देखिए जैसे दूसरे विज्ञान हैं, चाहे वो सामाजिक विज्ञान हो या अन्य कोई विज्ञान हो, नागरिक शास्त्र हो, ईटीसी कोई भी हो, ठीक है। ये कहते हैं कि जो समाजशास्त्र है ना, जो Sociology है, वो बिल्कुल दूसरे विज्ञानों से तुलनात्मक रूप में देखें तो एकदम अलग होता है।
अन्य प्राकृतिक विज्ञानों की तरह इसे भी आनुभविक विषय होना चाहिए, इनका ये मानना है। ये कहते हैं कि समाज एक सामाजिक तथ्य था जिसका अस्तित्व जो है वो नैतिक समुदाय रूप में व्यक्ति के ऊपर है, ठीक है। ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा व्यक्ति से ऊपर मानते हैं, समुदाय को, समाज को, समाजशास्त्र को। और सामाजिक तथ्य वस्तुओं की तरह होती है। इनका कहना है कि सामाजिक तथ्य जो है वो वस्तुओं की तरह होती है, वो व्यक्ति के लिए बाह्य होती है, बाहरी होती है, लेकिन जो उसका आचरण है उसको कहीं ना कहीं बाधित करती है। कानून हो गया, शिक्षा हो गया, धर्म, ये सारी क्या है, संस्थाएं हैं, ये कहीं ना कहीं सामूहिक तथ्यों का गठन करती है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या करा है, व्यक्ति से ऊपर समुदाय को माना है, समुदाय के नैतिक विकास को महत्व दिया है, और सामाजिक तथ्य को ये वस्तु की तरह मानते हैं जो कि बाहरी होती है व्यक्ति के लिए, और कहीं ना कहीं उसके आचरण को ये बाधित करती है, ऐसा इनका मानना है। अगला क्वेश्चन है कि नौकरशाही की प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताना। देखिए नौकरशाही जो है एक संगठन है और ये घरेलू दुनिया को सार्वजनिक दुनिया से अलग करने पे आधारित है। नौकरशाही वैसे होता क्या है, देखिए क्या होता है कि किसी भी समाज में जो शासक होता है, ठीक है, शासक यानी कि जो राजा है, अब मान लो राजतंत्र है तो राजा हो गया, लेकिन लोकतंत्र है तो शासक में जो हमारे प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति है, जो भी सत्ता चला रहे हैं वो है। इन्होंने क्या करा है, ये कानून बनाते हैं और उस कानून को पा, जो पालन होता है वो लागू कराने का काम क्या किसका होता है, नौकरशाही वगैरह का होता है। तो नौकरशाही सरकार के डिपार्टमेंट होते हैं, विभाग होते हैं, और उसमें क्या होता है, सभी को अलग अलग तरह से काम विभाजित होते हैं और उनके जो कार्य का जो शक्तियाँ होती है वो सीमित होती हैं, कार्य क्षेत्र पहले से निर्धारित होता है, उनके रूल्स वगैरह पहले से निर्धारित होते हैं। तो ये नौकरशाही हो जाता है। इसमें कर्मचारी वगैरह होते हैं, ठीक है, उनकी शक्ति, उनकी जिम्मेदारी सब कुछ पहले से निर्धारित होती है, हर कोई अपनी अपने दायरे में रहकर ही वो कार्य करता है। औद्योगिक क्रांति के सामाजिक परिवर्तन क्या हुए, आप सभी जानते हैं औद्योगिक क्रांति जो है ये यूरोप के ब्रिटेन से शुरू हुआ, यूरोप के देशों से शुरू हुआ, और औद्योगिक क्रांति के समय में क्या परिवर्तन हुए समाज में, ये आपसे पूछा हुआ है। तो देखिए परिवर्तन ये होते हैं कि जो शहरी इलाके थे, यहाँ पे जो उद्योग थे उसको चलाने के लिए मजदूरों की ज़रूरत थी, डिमांड थी, तो उसको कैसे पूरा करा उन्होंने, विस्थापित लोगों ने पूरा करा, जो दूसरी जगह से आते थे, जैसे गांव वगैरह से जो लोग शहरों की तरफ आते थे वो यहाँ पे मजदूर बन जाते थे, ये काम की तलाश में आते थे, शहर में बस जाते थे और यहाँ पे कार्य करते थे कारखानों वगैरह में, ठीक है। इनको क्या होता था, इनको कम पैसे मिलते थे, यानी कम पैसे मिलने के कारण ये अपनी जो रोजी रोटी है वो चलाने के लिए पुरुष भी और स्त्री भी दोनों ही काम करते थे। कई बार पुरुष स्त्रियों के साथ साथ बच्चे भी काम करते थे, ठीक है। खतरनाक परिस्थितियों में काम करना पड़ता था, पैसे जो इनको मिलते थे वो काफ़ी कम मिलते थे। फिर क्या है कि आधुनिक उद्योगों ने शहरों को देहात पर हावी होने में मदद करी। नेक्स्ट है कि आधुनिक शासन पद्धतियों के अनुसार राजतंत्र को सार्वजनिक सामूहिक जिम्मेदारियां उठानी पड़ी और इनके लिए नए प्रकार की जानकारी और ज्ञान की आवश्यकता जो थी वो कहीं ना कहीं महसूस होने लगी थी।
अगला क्वेश्चन है कि लुई ड्यू, ड्यूमो जो है ये गांव के प्रति इनके क्या विचार थे। देखिए ये जो लुई ड्यूमो थे ये मानते थे, इनका मानना था कि गांव को एक श्रेणी के रूप में महत्व देना कहीं ना कहीं गुमराह करने वाला हो सकता है। ये कहते थे कि जाति जैसी जो संस्था है ये गांव की तुलना में ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। क्यों भाई? देखो जाति जो होती है वो जन्म पे आधारित होती है, क्योंकि आपका जिस जन्म, जिस जाति में जन्म होगा आप उसी जाति के रहोगे, आप जाति को बदल नहीं सकते, इसलिए इसको ये एक महत्वपूर्ण संस्था के रूप में देख रहे थे। ये कहते थे कि लोग एक, लोग जो है वो अपने गांव को छोड़कर दूसरे गांव को जा सकते हैं, लेकिन उनकी सामाजिक संस्थाएं सदैव उनके साथ रहेगी। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी जाति का है, वो अपने गांव को छोड़ के दूसरे गांव में भी चला जाता है, लेकिन जाति तो उसकी वही रहेगी ना, जाति नहीं बदलेगी वहाँ जाके। तो जाति जो है हमारे साथ रह-, साथ रहती है, हमारी संस्थाएं जो है हमारे साथ रहेगी। उन्होंने भारतीय गांवों का चित्रण स्थिर, आत्मनिर्भर और छोटे गणतंत्र के रूप में किया। वो भारतीय जो गांव थे उसको कहीं ना कहीं स्थिर मानते थे और वो गाँवों को आत्मनिर्भर कहते थे, क्योंकि गांव के लोग जो थे वो अपने लिए खुद से कृषि करते थे, खुद से अपने जीवन का निर्वाह कर लेते थे। ड्यूमो का जो दृष्टिकोण है गांव के प्रति, इसका ना विरोध करा है किसने करा है? श्रीनिवास ने। श्रीनिवास ने इनके जो गांव के प्रति नजरिया था उसकी खुलकर आलोचना की है। अगला क्वेश्चन है कि कल्याणकारी राज्य क्या है? ए आर देसाई के अनुसार आपको बताना है। देखिए कल्याणकारी राज्य एक सकारात्मक राज्य होता है। राज्य मतलब यहाँ पे सरकार से है, ठीक है, किसी आ, सरकार के शासन, इस सब चीज़ों को राज्य कहा जा रहा है यहाँ पे। कल्याणकारी राज्य केवल न्यूनतम कार्य ही नहीं करता जो कानून तथा व्यवस्था को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। और जो कल्याणकारी राज्य होता है ये हस्त हस्तक्षेपकारी राज्य होता है, हस्तक्षेपीय, और समाज की बेहतरी के लिए सामाजिक नीतियों को लागू करने के लिए अपनी शक्तियों का प्रयोग करता है। मैं आपको सिंपल शब्दों में समझाता हूँ। देखिए कल्याणकारी राज्य जो है, राज्य का मतलब आप यहाँ पे सरकार से समझिए। अगर सरकार अपनी जनता के लिए, जनता के हित में फैसला ले रही है तो उसे हम कल्याणकारी राज्य कहेंगे। अब सरकार कैसे फैसला लेगी? अपने लोगों को एजुकेशन देके, यानी कि शिक्षा देकर, ठीक है, अपने लोगों को स्वास्थ्य की सुविधाएं देकर, अपने लोगों को रोजगार देकर, ठीक है, अपने लोगों को सब्सिडी देकर, आर्थिक मदद देकर, बहुत तरह के काम हो सकते हैं जिससे कि राज्य जो है, कल्याणकारी राज्य जो है अपनी जनता का भले के लिए काम करेगी। तो इसको बोलते हैं कल्याणकारी राज्य। यह हस्तक्षेपकारी भी होता है, समाज की बेहतरी के लिए कई चीज़ों में हस्तक्षेप कर सकता है, ठीक है, समाज को रोजगार वगैरह देगा। इसके बाद है ये एक लोकतांत्रिक राज्य होता है। जो कल्याणकारी राज्य होता है ये लोकतांत्रिक होता है। यहाँ पे लोकतंत्र एक अनिवार्य दशा होती है, यानी लोकतंत्र कंपलसरी है। और यहाँ पे बहुपार्टीय चुनाव वाली ज़्यादातर आप देखोगे जहाँ पे लोकतंत्र होता है वहाँ पे कई सारी पार्टियाँ होती हैं, तो लोगों के पास ऑप्शन होते हैं। फिर इसमें क्या होती है, अर्थव्यवस्था जो होती है मिश्रित होती है। अब जहाँ पे, जहाँ कल्याणकारी राज्य है वहाँ पे मिश्रित अर्थव्यवस्था होगी, यानी वहाँ पे पूंजीवाद भी होगा ठीक है। और एक स्तर पे समाजवाद भी देखने को मिलेगा। जो मेन मेन उद्योग वगैरह होते हैं वो सरकार के हाथ में होते हैं और पूंजीवादी व्यवस्था को भी यहाँ पे दिया जाता है। निजी पूंजीवादी कंपनियां भी आपको दिखेंगी और राज्य की राज्य भी होगा और दोनों साथ में काम करते दिखेंगे। या देखिए कल्याणकारी राज्य है, ये ना तो पूंजीवादी बाजार को ख़त्म करता है और ना ही ये जनता को निवेश करने से रोकता है। तो ये कल्याणकारी राज्य की कुछ विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन है कि धुर्वे जो है, धुर्वे इनके अनुसार जाति की विशेषता बतानी है। देखिए जाति की विशेषताएं बहुत सारी हैं, जैसे कि जातियों में खंडीय विभाजन देखने को मिलता है, सोपानिक विभाजन है, सीमित व्यावसायिक चुनाव होता है, भिन्न भिन्न अधिकार और कर्तव्य होते हैं, विवाह पे कठोर प्रतिबंध होते हैं और सामाजिक अंत्यक्रिया के होती हैं। तो अब इसको थोड़ा सा समझते हैं, खंडीय विभाजन क्या है इसको देखते हैं। समाज जो है वो कई बंद पारस्परिक खंडों में बटा है जो जन्म से निर्धारित होता है। क्या होता है कि समाज कुछ परंपराओं के साथ बंधा होता है और जो जिस जाति में जन्म लेता है ये जन्म पे निर्धारित होता है, वो उसी जाति का होता है। और हर जाति जाति में क्या होते थे, कर्म के आधार पे होते थे, यानी हर जाति का अपना एक कार्य होता था। सोपानिक विभाजन पे आधारित इसको देखें क्या होता है कि हर जाति दूसरी जाति की तुलना में असमान होती है। कोई भी दो जातियां अगर हम देखें तो वो कभी भी समान नहीं होंगी, ठीक है, उनके बीच में डिफरेंस होता है, उनके रीति रिवाज अलग हो सकते हैं, उनका रहन सहन अलग हो सकता है, उनकी जो प्रथाएं होती हैं वो अलग हो सकते हैं। फिर सामाजिक अंत्यक्रिया पर प्रतिबंध लगाती हैं ये, विशेषकर साथ बैठकर भोजन करने पर। फिर क्या होता है, सभी जातियां जो जातियां देखो ऊंची जाति और नीची जाति इस तरीके से बांटा हुआ है, तो एक जाति दूसरी जाति से कहीं ना कहीं प्रतिबंध लगाती है कि अपनी जाति में अपने समाज में रहना है, अपनी जाति और में तो भेदभाव नहीं होगा, लेकिन दूसरी जाति के प्रति उनके मन में भेदभाव रहता है। भिन्न भिन्न अधिकार और कर्तव्य निर्धारित होते हैं। क्या होता है कि विभिन्न जातियों में अलग अलग तरह के अधिकार और कर्तव्य जो होते हैं वो पहले से निर्धारित होते हैं। जन्म पर आधारित होती है ये वंशानुगत पे। श्रम विभाजन में कठोरता दिखाई जाती है और विशिष्ट व्यवसाय कुछ विशिष्ट जातियों को ही दिए जाते हैं। बिल्कुल क्या होता है कि जो व्यवसाय होता है उसके आधारित होती है, जैसे कि सुनार जो जाति है ये गोल्ड से रिलेटेड, गहनों से रिलेटेड काम करते हैं, लोहार जो है वो लोहे से रिलेटेड काम करते हैं, ठीक है, कुम्हार जो है वो बर, मिट्टी के बर्तन से रिलेटेड काम करते हैं। तो इनका जो व्यवसाय होता है ना ये निर्धारित होता है। कुछ विशिष्ट जातियाँ होती हैं वो कुछ विशिष्ट कार्य ही करती हैं। विवाह पर कठोर प्रतिबंध होते हैं क्योंकि अंतः विवाह जाति में ही विवाह के नियम पर बल दिया जाता है। एक जाति के लोग अपनी ही जाति में विवाह करना पसंद करते हैं, ठीक है, इसलिए आप देखोगे एक, एक जाति के लोग दूसरी जाति के लोगों से विवाह करना पसंद नहीं करते, तो विवाह के इनके नियम जो होते हैं वो कठोर होते हैं। तो ये कुछ जातीय विभाजन है। तो यहाँ पे अपनी ये वीडियो जो है ख़त्म हो जाती है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैंने आपको करा दिए हैं, वन शॉट वीडियो थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।